Linear equations होती हैं उनको सॉल्व करना सीखेंगे। वैसे तुम लोगों को साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन सॉल्व करना आता है, ठीक है। कब सीखा था तुम लोगों ने? नाइन्थ स्टैंडर्ड में अलजेब्रा में सीखा है, राइट। उसमें दो मेथड सीखे हो, एक एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन। तुम इक्वेशंस को चाहो तो एलिमिनेशन से या चाहो तो सब्स्टिट्यूशन से सॉल्व कर सकते हो। कंप्लीटली ये चीज़ तुम्हारी चॉइस है, राइट। बट uh, मैं जितने भी सवाल करूँगी मैं उनको एलिमिनेशन से सॉल्व करूँगी क्योंकि मुझे एलिमिनेशन बहुत ज़्यादा पसंद है, राइट। तो बाकी वो तुम्हारे इंटरेस्ट पे है, हाँ। बट अगर क्वेश्चन में कल को स्पेसिफाई uh, कर दिया जाए कि solve the following simultaneous equation by method of elimination, तो स्ट्रिक्टली एलिमिनेशन लगाना। बट अगर स्ट्रिक्टली ऐसा बोले कि सब्सटीट्यूशन लगाना तो स्ट्रिक्टली फिर सब्सटीट्यूशन लगाना। अदरवाइज मेंशन नहीं है तो आप कुछ भी लगा सकते हो। अब देखो, मैं इस लीनियर मतलब साइमल्टेनियस इक्वेशन का मतलब इसके इंट्रोडक्टरी वीडियो में ऑलरेडी समझा चुकी हूँ। साइमल्टेनियस इक्वेशन को ना हम लोग टाइप्स में क्लासीफाई कर देते हैं कि साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करने का टाइप वन, साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करने का टाइप टू, इस तरीके से करके, ठीक है। और उसके बाद अगेरा मतलब आगे से कर करके हम लोग टाइप्स के बारे में पढ़ाई करते हैं। तो पहले हम लोग शुरू करते हैं टाइप वन। टाइप वन तुम लोगों का बहुत ही बेसिक सा है करके, ठीक है, बहुत ही बेसिक सा। तो जो तुमने नाइन्थ में पढ़ा है, बस तुम्हारा क्योंकि रिवीजन हो जाए इसीलिए मैं ये चीज़ बता रही हूँ। जैसे मान लेते हैं एक इक्वेशन दिया हुआ है, एक नहीं बल्कि दो दिया होगा क्योंकि साइमल्टेनियस इक्वेशन है। Three x plus two y equal to twenty nine, ये आपको एक दी हुई है। और फिर दिया हुआ है five x minus y equal to eighteen. यार तुम्हारी चॉइस है कि तुम्हें एलिमिनेशन करना है कि सब्सटीट्यूशन करना है। मैं अभी अभी तुम्हें बताई हूँ कि मुझको एलिमिनेशन बहुत पसंद है तो मैं तो एलिमिनेशन ही चूज़ करती हूँ। लेकिन हाँ, अगर मैं इतनी बड़ी वाली भी बेवकूफ़ नहीं हूँ कि मुझे जैसे दिख रहा है कि क्वेश्चन सब्सटीट्यूशन से ज़्यादा बेटर तरीके से सॉल्व हो सकता है, एलिमिनेशन से थोड़ा लंबा जा रहा है, तो मैं सब्सटीट्यूशन चूज़ कर रही हूँ, ठीक है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को मैं मान लेते हैं, मेरी अभी फ़िलहाल मूड है कि मैं उसको एलिमिनेशन से सॉल्व करना है। तो देखो इसको मैं एलिमिनेशन मेथड से किस तरीके से सॉल्व करूँगी। एलिमिनेशन में आपके वेरिएबल पार्ट ना सेम होने चाहिए। जैसे यहाँ पे वेरिएबल के आगे देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे थ्री लगा है और यहाँ पे वेरिएबल के आगे क्या लगा हुआ है, फाइव। तो अब यहाँ पे दोनों वेरिएबल पार्ट तो अलग हैं, तो एलिमिनेशन में चाहे एक्स वेरिएबल हो या चाहे वाई वेरिएबल हो, दोनों में से किसी एक का कोएफिशिएंट पार्ट सेम होना चाहिए, ओके। तो अभी हम लोग ना अगर कोएफिशिएंट पार्ट बहुत कम केसेस में किस्मत से एक सेम दिया जा सकता है या कभी-कभी सेम नहीं होता है, तो अगर कभी सेम नहीं है तो हम किस तरीके से सेम बनाएंगे, ठीक है। तो जब भी तुम्हें एक क्वेश्चन मिले, ठीक है, जैसे मैंने क्वेश्चन दिया है तो इसका सोल्यूशन मैं एक तुम लोगों को बहुत ही स्टैंडर्ड तरीके से लिखकर दिखा रही हूँ, बाकी के जो सोल्यूशन होंगे वो तुम लोग बहुत अच्छे से लिख लेना, मैं स्टेप्स उसमें स्किप कर दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया पहला स्टेप तो आपका Given simultaneous equations are ठीक है, ये इस तरीके से हमने यहाँ पे चीज़ लिख दी कि हमारे पास कुछ गिवन Simultaneous Equations हैं, जिससे कि three x plus two y equal to twenty nine ये एक इक्वेशन है हमारे पास, नंबर दे देते हैं। और दूसरी इक्वेशन है five x minus y equal to eighteen ये मेरे पास इक्वेशन नंबर टू है। ये तो आपको देना ही है इंट्रो पार्ट। उसके बाद तुम ये देखो कि हमको ये चीज़ पता है करके कि इक्वेशन नंबर जो ये आपकी टू है, इस इक्वेशन नंबर टू को मुझे कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू से, ठीक है। तो ये चीज़ कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाइंग आपका इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, बाई टू से। क्यों टू से कर रहे हैं, क्योंकि अगर इमेजिन करो मैंने टू से मल्टीप्लाई किया तो होगा क्या, इस पूरे टर्म को मुझे मल्टीप्लाई करना है पूरा का पूरा, तो फाइव एक्स हो जाएगा टेन एक्स और ये हो जाएगा माइनस ऑफ टू वाई और यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सिक्स। ये हो गई मेरी एक नई इक्वेशन थ्री, ठीक है। तो ये जो मल्टीप्लाई करने के बाद इक्वेशन आई है ये वाली, और जो ऊपर में जो दो इक्वेशन दी थी उनमें से कौन सी वाली ऐसी इक्वेशन है जिसको तुमने टच तक नहीं किया है, वो है इक्वेशन नंबर वन। अब इन दो इक्वेशंस को तुम्हें सॉल्व करना है, तो अब सॉल्व करने के लिए तुम ये सोचोगे कि ऐड भी कर सकते हैं सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। तो इक्वेशन नंबर वन में देखो टू के आगे प्लस है, हम्म, यहाँ पे टू के आगे क्या है, प्लस है, और यहाँ पे जो आपकी इक्वेशन नंबर थ्री है इसमें टू के आगे माइनस है। तो जब इस तरीके से तुम्हें अपोजिट साइन दिख रहे हो तो अपोजिट साइन जब दिखे तो इक्वेशंस को हमेशा ऐड किया करो। तो यहाँ पे अपन लोग लिख देंगे adding equation one and three, ठीक है। तो यहाँ पे अपन इक्वेशन वन एंड थ्री को ऐड कर दिया, तो देखो किस तरीके से हो गया, three x plus two y equal to twenty nine और यहाँ आ जाएगा ten x minus two y equal to thirty six. इनको एडिशन दे देते हैं तो एडिशन में कोई साइन चेंज नहीं होती, सिंपली कट जाएगा। यहाँ आ जाएगा थर्टीन एक्स और यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी फाइव। सो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, sixty five by thirteen. So x comes out to be कितना, फाइव, ठीक है। ये मुझे एक्स मिल गया। क्या एक्स निकाल लेना ही मेरा एम था क्या? नहीं, एक्स निकालने के बाद मुझे वाई भी निकालना है। तो अब वाई निकालने के लिए क्या करेंगे, वाई निकालने के लिए जो हमारे पास गिवन Simultaneous Equations थी, यानी कि ये दोनों, उनमें से कहीं पे भी जाके x की वो वैल्यू बस पुट कर दो। तो लेट से मेरे को वो वन में पुट करना है, तो मैंने ऐसा बस वहाँ पे लिख देना है कि हम लोग वहाँ पे x इक्वल टू फाइव क्या कर रहे हैं, इक्वेशन नंबर वन में पुट कर रहे हैं, ठीक है। आप पुटिंग की जगह तुम यहाँ पे एक और प्यारा सा वर्ड यूज़ कर सकते हो, सब्सटीट्यूटिंग, दोनों में से जो तुम्हें ठीक लगे।
तो अभी वहाँ पे अब इसको पुटिंग मत लिखो, इसको लिखो put x equal to five करके, क्लियर। तो अब यहाँ पे जब पुट करने गए तो देखो इक्वेशन क्या है, थ्री एक्स, तो थ्री एक्स की जगह आ गया फाइव, फिर प्लस टू वाई, तो टू वाई वैसे का वैसे ही इक्वल टू ट्वेंटी नाइन। तो ये वाली चीज़ कितनी हो गई होगी, fifteen plus two y equal to twenty nine, therefore two y की वैल्यू यहाँ से कितनी आई होगी, twenty nine minus fifteen, therefore two y यहाँ से निकल कर आया है आपके पास फोर्टीन, और देयरफॉर यहाँ से y की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास सेवन। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने x की वैल्यू भी ढूंढ ली और y की वैल्यू भी ढूंढ ली, डब्बा कर देना। और लास्ट लाइन बस हम लिख देंगे कि देयरफॉर x कॉमा वाई, ठीक है, ये चीज़ इक्वल है किसके, आपके फाइव कॉमा सेवन, ठीक है, इस चीज़ के, और इज़ द रिक्वायर्ड सोल्यूशन, ये आपका क्या है, रिक्वायर्ड सोल्यूशन है गिवन साइमल्टेनियस इक्वेशंस का। अब अगर मान लेते हैं तुम में से किसी एक को भी अगर ये एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन मेथड नहीं आता है तो ये तुम्हारे नाइन्थ स्टैंडर्ड का फ्लॉ है, ठीक है। नाइन्थ में तुमने काम क्योंकि नहीं किया है इसलिए तुम्हें नहीं आता है। जो लोग कैसा है अभी नाइन्थ मुझसे पढ़े हैं, मुझे एकदम अच्छे से पता है, उन सभी को सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन अच्छे से आती है, रेस्ट बाकियों का मुझे आइडिया नहीं है। तो ऐसे केस में अगर तुम्हें इस चीज़ में दिक्कत है तो देखो उसमें नाइन्थ की बुक्स को निकालो, उसमें जो एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन के सवाल होंगे उन्हें सॉल्व करो, चेकिंग कराने के लिए दो कि देखो ये हम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जब तक तुम्हें वो नहीं बनेगा ना तुम्हें ये पूरा चैप्टर नहीं बनेगा। ठीक है, मैंने ऑलरेडी वो चैप्टर पढ़ाते वक्त बताया था कि ये चैप्टर में जो तुम अभी ये सीख रहे हो ना, ये टेंथ में आने वाला है, इसीलिए बहुत अच्छे से सीखना है वाली चीज़ करके। ठीक है, और मान लेते तुमने बुक्स वुक्स भी किसी को दे दी है, सवाल ही नहीं है, तो फिर जो सवाल जैसे मैं ले रही हूँ ना, इन्हीं सवाल को एटलीस्ट सॉल्व करके देख लो। ठीक है, उसमें फिर एक इंसान मुझे पर्सनली मैसेज करके दे बता देना कि हमारे पास करके सवाल नहीं है और हमें आता भी नहीं है, तो मैं फिर सवाल भेज दूंगी, तुम प्रैक्टिस करके चेक कराना। बट अगर मान लेते तुमने कमांड नहीं डाली तो पूरा चैप्टर तुम्हारा गया। ओके, ठीक है, तो ये पहला हो गया। अच्छा, अब इसी टाइप में हम नेक्स्ट इलस्ट्रेशन ले लेते हैं। ठीक है, मैं इलस्ट्रेशंस लेके चीज़ें सिखा देती हूँ तुम्हें। जैसे मैंने दिया है four x minus five y equal to one seventy two, और दूसरा वाला तुमको मैंने दे दिया five x minus four y equal to two fifty one. अभी यहाँ पर मैं वो स्टेटमेंट्स नहीं लिख रही हूँ करके कि गिवन Simultaneous Equations आर, ठीक है, एक सवाल को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से लिख कर दिखा दिया। अब उस बचे हुए एक सवाल को, मतलब आगे के सवालों में अब तुम वो चीज़ लिखना, ठीक है, मैं रिपीट नहीं करूँगी क्योंकि मुझे एग्जाम नहीं देनी है। ठीक है, तो अब देखो ये चीज़ हम कैसे लिखेंगे। पहले तो उन्हें इक्वेशन नंबर दे दिए, तो four x minus five y equal to अच्छा ये वाली चीज़ अभी के लिए रहने दो। ये वाले मेरे को मैं एक अलग से टाइप लूँगी और अलग से वाला टाइप लेकर फिर ये वाली चीज़ तुम लोगों को करके मैं बता दूँगी कैसे करना है। ठीक है, ये अलग से टाइप है, मेरा ध्यान नहीं रहा, मैंने उसी सवाल को कर लिया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू में आते हैं। जैसे आपको दिया है मैंने एट एक्स और plus five y equal to nine और फिर दे दिया है three x plus two y और इक्वल टू फोर, ये आपको दिया। अब इसमें तुम्हें इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व करने से पहले इन्हें इक्वेशन नंबर वगैरह दे देना, मैं यहीं पर दे दे रही हूँ। अब इन दोनों इक्वेशंस को पहले तो ध्यान से देखो, क्या इनका कोई वेरिएबल वाला पार्ट सेम है क्या? तो नहीं, कुछ भी वेरिएबल वाला पार्ट सेम नहीं है। लेट से मेरा मन कर रहा है कि y वाला पार्ट मेरे को सेम रखना है, तो अब ऐसे केस में मुझे इक्वेशन नंबर वन को कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? टू से। लेकिन क्या अगर मैं इक्वेशन नंबर वन को टू से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो क्या मेरे टू से मल्टीप्लाई करने पे समस्या सॉल्व हो जाएगी क्या? देखते हैं। एट टू ज़ा सिक्सटीन एक्स हो गया, यहाँ पे टेन वाई आ गया और यहाँ नाइन टू ज़ा एटीन हो गया। ठीक है, ये इस तरीके से आ गई इक्वेशन। लेकिन नीचे वाली इक्वेशन में तो वाई के आगे टू लगा हुआ है, ये तो अभी सॉल्व हुआ नहीं है, सेम करना है ना हमको तो। तो फिर जो तुम्हारी इक्वेशन नंबर टू है, तुम खुद सोचो तुम्हें यहाँ पे y के आगे टेन क्रिएट करना है, क्योंकि y के आगे हम लोग ऊपर में कितना क्रिएट कर चुके हैं टेन। तो इक्वेशन टू को कितने से मल्टीप्लाई करने से वहाँ टेन क्रिएट हो जाएगा? फाइव से। तो फाइव से मल्टीप्लाई किया तो वो चीज़ हो गई फिफ्टीन एक्स। ठीक है, यहाँ पे हो गया टेन वाई और फाइव से मल्टीप्लाई करके यहाँ आ गया twenty. This is my equation number four. अब तुम ये देखो क्या अब इनका पार्ट सेम हो गया है क्या? हाँ, अब इसके आगे भी टेन, इसके आगे भी टेन। अब हमारे दिमाग में क्वेरी आएगी कि हमें ऐड करना है कि हमें सब्ट्रैक्ट करना है। तो अगर साइन सेम है, यानी कि अगर दोनों वेरिएबल वाले पार्ट जो कि सेम है उनके आगे अगर दोनों तरफ प्लस रहा या दोनों के पास माइनस रहा, तो ऐसे केस में आप उन दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट करते हो। बट एक के पास प्लस है और एक के पास माइनस है, अलग साइन है, तो फिर आप ऐड करते हो। ठीक है, तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे कैसे, देखो सब्ट्रैक्ट वाले केस में subtracting equation number four from equation number three. ठीक है, इस तरीके से सब्ट्रैक्ट करना है। तो अच्छा, यहाँ पे मैंने लिखने में थोड़ी गड़बड़ कर दी, subtracting equation number three from equation number four, ये ऐसे मैंने लिख दिया। तो अभी इस चीज़ को क्या करेंगे हम लोग, ऐसा लिख दिए तो फ्रॉम के बाद जो वर्ड लिखा होता है ना उसको ऊपर लिखते हैं। तो fifteen x plus ten y equal to twenty, फिर नीचे आ गया sixteen x plus ten y equal to eighteen. अब हमें याद रखना एडिशन करते वक्त साइन चेंज नहीं करते, बट जब सब्ट्रैक्शन की बारी आती है तो साइन चेंज कर देते हैं। यानी कि ये जो नीचे में प्लस टेन वाई है इसका हो जाएगा आपका कितना, माइनस टेन वाई। इस एटीन के आगे कोई साइन नहीं है, जब कोई साइन नहीं होती है तो कौन सी साइन होती है? प्लस। तो प्लस की साइन चेंज करके वहाँ माइनस आ गया। इस सिक्सटीन के आगे कोई साइन नहीं है मतलब प्लस, साइन चेंज करके यहाँ माइनस आ गया, ठीक है। तो अब देखो क्या क्या कैंसिल आउट होता है, तो ये तो देखो पूरा कैंसिल हो गया। अब बात आती है इसको सॉल्व करने की। तो देखो ये चीज़ कैसी लिखी जाएगी, मैं अभी स्टेप्स के साथ दिखा रही हूँ, अगर तुम्हें आदत हो जाए तो तुम लोग फिर डायरेक्ट कर लेना उसको, ठीक है। जिन लोगों को आदत नहीं है उनके लिए स्टेप्स में बता रही हूँ। तो जो टॉप में क्या लिखा है, ऊपर में ट्वेंटी, वो वैसे ही रहेगा, जो भी साइन है वैसी ही रहेगी, लेकिन अब ये वाली चीज़ एटीन नहीं कहलाएगी, अब ये चीज़ कहलाएगी माइनस एटीन। एटीन के आगे पहले प्लस था, अब वो प्लस हट गया, प्लस के बदले अब क्या आ गया, माइनस। वैसे ही यहाँ पे ऊपर में क्या लिखा है, फिफ्टीन एक्स, और यहाँ पे आएगा माइनस सिक्सटीन एक्स, नीचे वाली साइन लिखनी है हमें, ठीक है। तो ये वाली चीज़ माइनस करने पे आ गया इस तरीके से। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये ऐसे टू को तुम वन से डिवाइड भी कर दोगे तो वो कितना रहेगा, टू ही रहेगा, और माइनस साइन ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस टू। क्या सिर्फ x की वैल्यू निकालना हमारा एम है क्या? नहीं, इस x की वैल्यू को ऊपर की जो गिवन इक्वेशंस थी उनमें से कहीं जाकर पुट करो, तो जैसे ही तुम पुट करोगे तुम्हें y मिल जाएगा। ओके, तो जब हमने पुट करना शुरू कर दिया, लेट से मैंने टॉप वाली इक्वेशन में पुट किया, तो यहाँ पे मुझे स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा कि put x equal to two in equation number one. तो अभी देख लेते हैं इक्वेशन नंबर वन क्या है। इक्वेशन वन है eight x plus five y. तो जहाँ पे भी x है उस x की जगह हम लोग क्या डाल देंगे, minus two plus five y, और इक्वल टू में कितना दिया हुआ है, नाइन। तो इस चीज़ को सॉल्व कर लो, तो ये हो गया minus sixteen plus five y equal to nine. So यहाँ से फाइव वाई की वैल्यू आएगी नाइन प्लस सिक्सटीन यानी कि ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ से y की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई आपकी पाँच, ठीक है। ये इस तरीके से फिर लास्ट लाइन तुम लिख लेना कि क्या है करके। तो ये था टाइप वन, ये वो उस टाइप के सवाल है जो ऑलरेडी तुम लोगों ने नाइन्थ स्टैंडर्ड में किए हैं, ठीक है। इसमें मैं कुछ अलग नहीं बता रही हूँ, ये सारा काम नाइन्थ में किया हुआ काम है, ठीक है। तो होप सो कि इसमें तुम्हें कोई गड़बड़ी नहीं करोगे, ठीक है। अब इसी टाइप वन में ही सवाल देखो ऐसा भी आ सकता है आप लोगों को, किस फॉर्मेट में, ये ऐसे जैसे x upon ten plus y upon five plus one equal to fifteen, इस फॉर्मेट में आ सकता है। तो इसको देख के घबरा मत जाना कि ये टाइप वन का सवाल नहीं है। जब तुम बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे ना तब तुम्हें अपने आप समझ में आएगा। टाइप वन टाइप टू मैं इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि अगर मैं एक ही वीडियो में सब कुछ सिखाने लग जाऊंगी ना तो वीडियो फिर आवर्स का बन जाएगा, मोर देन वन आवर का, देखने में भी बोर होगा और फालतू मुझे भी लंबा वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। इससे बेस्ट है कि हम लोग उसे पार्ट्स पार्ट्स में तोड़ देते हैं ताकि तुम पार्ट्स पार्ट्स में अपने उस टॉपिक पे कमांड बना सको, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो कि पहली इक्वेशन जो है आपकी लीनियर इक्वेशन ये स्टैंडर्ड फॉर्म में अरेंज नहीं है। मतलब तुम यहाँ समझो, ये जो वन है यहाँ नहीं होना चाहिए था, ये वन होना चाहिए था इसके पास, ठीक है। तो इस इक्वेशन को हम लोगों ने किस तरीके से अरेंज करके क्या लिख देंगे कि x upon ten plus y upon five, वो वन वहाँ जाके माइनस हो जाएगा तो कितना हो जाएगा फोर्टीन। और उसके बाद जो दूसरी इक्वेशन रहेगी वो रहेगी x upon eight plus y upon six, उसमें तो कुछ रीअरेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने बीच में इतनी जगह इसीलिए छोड़ के रखी हूँ क्योंकि अब तुम देखो कि जो क्वेश्चन मैंने ऊपर लिए, जो इलस्ट्रेशंस मैंने ऊपर लिए, उन इलस्ट्रेशंस में हमेशा x के सामने क्या आ रहा था चेक करो, एट आ रहा था, मतलब नंबर उनके सामने आ रहे थे, ऊपर नीचे नहीं आ रहे थे। तो अभी हमें ना यहाँ पे अपनी इक्वेशन को ना सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। तो जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ये क्या हो जाएगा फाइव एक्स प्लस यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा टेन वाई, नीचे में क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा फिफ्टी इक्वल टू फोर्टीन। फिर ये फिफ्टी यहाँ पे मल्टीप्लाई में आ जाएगा, अगर फिफ्टी वहाँ पे मल्टीप्लाई में आ गया तो फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी ये हो जाएगा, ठीक है। फोर्टीन किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तुम्हारे फिफ्टीन से, और सॉरी फिफ्टी से, तो अभी फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी ये चीज़ कितनी होती है सेवन हंड्रेड। तो ये मेरे पास एक इक्वेशन बनकर आ गई five x plus ten y equal to seven hundred, ठीक है। समझ में आ रही बात मैंने क्या कहा करके, एक इक्वेशन बनके आ गई five x plus ten y equal to seven hundred. अच्छा, अब इसमें ना अगर मैं बोर्ड एग्जाम्स दे रही होती तो मैं एक्चुअल में थोड़ी सी मेहनत और करती और इस इक्वेशन को ना और सिंप्लीफाई करती। कैसे, फाइव के टेबल से डिवाइड कर दो। तो जब मैं इसको फाइव के टेबल से डिवाइड करूंगी तो ये हो जाएगा एक्स, क्योंकि फाइव को फाइव से डिवाइड करने पे तो वन ही आ जाना है ना। टेन को डिवाइड करूंगी तो आ जाएगा टू वाई, और सेवन हंड्रेड को फाइव के टेबल से मैं डिवाइड अगर करूंगी तो वो वाली चीज़ आ जाएगी आपकी वन फोर्टी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने ये सॉल्व करके उसको सिंपल फॉर्म में लिख दिया। काय को फाइव लिखना, काय को टेन लिखना, क्योंकि आगे और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फालतू बड़ा बड़ा नंबर आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने हमारी इक्वेशन जो कि गंदी शक्ल की थी, अपॉन वाले फॉर्मेट की थी, उसको हमने ठीक कर लिया। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे इस तरीके से इस वाली चीज़ को भी आप ठीक करो। तो अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई, बोलो कितना हो जाएगा six x plus eight y upon में eight six forty eight equal to fifteen. अब ये वहाँ जाके मल्टीप्लाई होगा तो ये चीज़ हो जाएगी six x plus eight y equal to आपको फोर्टी एट को और फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करना है, जो कि हो गया सेवन ट्वेंटी। एक इंसान इस सवाल को यहीं पे स्टॉप कर सकता है कि चलो मैं रोक देता हूँ करके, या फिर किसी के शैतानी दिमाग में ये ख्याल आ सकता है कि एक काम करते हैं, जैसे ऊपर वाले को फाइव से डिवाइड किया था इसको सिक्स से डिवाइड कर देते हैं। तो ऐसा शैतानी ख्याल मत लाना, मैंने फाइव से इसीलिए डिवाइड किया था क्योंकि पूरी इक्वेशन फाइव से डिवाइड हो रही थी। अब यहाँ पे क्या पूरी इक्वेशन सिक्स से डिवाइड हो रही है क्या, एट होता है क्या सिक्स से डिवाइड? तो मत करना। हाँ टू से कर सकते हो, ठीक है, टू से डिवाइड करने में कुछ नहीं जाता है, कर दो। बट क्या मतलब टू से डिवाइड करने पे यहाँ पे बोलो क्या क्रिएट होगा, थ्री एक्स क्रिएट होगा। क्या ये वाला थ्री एक्स और ये ऊपर वाले एक्स के आगे का वन, क्या ये सेम है? कोई मतलब ही नहीं है। तो अब क्या करें, ये बन गई मेरे पास एक सेकेंड इक्वेशन। अभी सेकेंड इक्वेशन और फ़र्स्ट इक्वेशन को मुझे सॉल्व करना है। चॉइस तुम्हारी है, तुम्हें जो कंफर्टेबल लगता है तुम वो करो, एलिमिनेशन या फिर सब्स्टिट्यूशन। तो मैं एलिमिनेशन करने गई। एलिमिनेशन के लिए क्या होना चाहिए, दोनों का वेरिएबल पार्ट के सामने का कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए। तो इक्वेशन नंबर वन में जो वेरिएबल के सामने है वो कितना है, वन। एक्स के सामने क्या है, वन, और यहाँ पे एक्स के सामने कितना है, सिक्स। तो हमारे पास जो छोटा नंबर है ना, हम उसको सिक्स में कन्वर्ट कर देंगे। तो क्या लिखेंगे, इक्वेशन नंबर वन को मैंने सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, तो वो क्या हो जाएगा, six x plus twelve y, और अगेन वन फोर्टी को भी मुझे सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर हम लोग वन फोर्टी को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये चीज़ हो जाएगी आपकी एट फोर्टी। तो अब तुम देखो इक्वेशन नंबर टू में भी सिक्स एक्स है और इक्वेशन नंबर थ्री में भी सिक्स एक्स है। अब ये सॉल्व हो सकती है, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन मुझे सॉल्व करनी है, लेकिन सॉल्व करने से पहले चेक करो कि उनके सामने की साइन क्या है। तो यहाँ पे सिक्स एक्स के आगे कुछ नहीं यानी कि प्लस, यहाँ पे सिक्स एक्स के आगे कुछ नहीं यानी कि प्लस। तो इन लोगों को हम कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग इन्हें सब्ट्रैक्ट करेंगे। जब साइन सेम होती है तो सब्ट्रैक्शन करते हैं। तो मैंने इक्वेशन वो लिख लेना स्टेटमेंट के फॉर्म में, मैं स्टेटमेंट के फॉर्मेट में नहीं लिख रही हूँ। Two minus equation number three, ये वाली चीज़ मैंने लिख दी। तो क्या है यहाँ पे six x plus eight y equal to seven twenty, यहाँ नीचे में six x plus twelve y equal to eight forty. जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमको साइन चेंज करनी पड़ती है। तो यहाँ पे सिक्स एक्स के आगे कुछ नहीं है मतलब प्लस, और प्लस की मैंने अगर साइन चेंज की तो माइनस, प्लस ट्वेल्व वाई का माइनस, और एट फोर्टी के आगे कुछ नहीं मतलब प्लस, और प्लस का माइनस। तो देखो इसमें कुछ कट गया, ये वाला पार्ट तो कट ही गया पूरा, जो बच गया उससे बातचीत करते हैं। ऊपर में बच गया एट वाई और नीचे में क्या बच गया माइनस ट्वेल्व वाई। याद करना अब वहां पे आपको प्लस नहीं लेना है क्योंकि साइन चेंज हो गई है, ठीक है। इक्वल टू में क्या आएगा seven twenty minus eight forty. तो अब कैलकुलेशन कर लो, ये हो गया माइनस फोर वाई बराबर, और ये वाली चीज़ कितनी हो गई यहाँ से सॉल्व करने पे माइनस वन ट्वेंटी। फिर उसके बाद माइनस माइनस साइन दोनों तरफ से कट जाएंगे तो y की वैल्यू कितनी आएगी one twenty divided by four. So y की वैल्यू यहाँ से निकल कर आई आपके पास कितनी थर्टी। क्या सिर्फ y निकालना हमारा एम है क्या? नहीं, किसी भी इक्वेशन में जाके y की वैल्यू पुट कर दो तो वहां से मिल जाएगी x की वैल्यू। सो मैं इस इक्वेशन में जाके y की वैल्यू पुट कर देती हूँ। छोटी दिख रही है ना, वहाँ पे छोटे छोटे नंबर्स हैं, सो वहाँ पे हम लिख देते हैं कि put Y equal to thirty in equation number one. तो ये चीज़ देखो कैसे में कन्वर्ट हो जाना है, one x plus two y है वहाँ पर, ठीक है, one x plus two y, तो वाई की जगह मैंने क्या पुट कर दिया, थर्टी, इक्वल टू में कितना लिखा हुआ है चेक कर लेने दो मुझे, वहाँ लिखा है वन फोर्टी, तो इक्वल टू वन फोर्टी, तो ये हो जाएगा x, यहाँ आ जाएगा सिक्सटी, यहाँ आ जाएगा one forty, so x comes out to be one forty minus sixty, that is x की वैल्यू यहाँ पे कितनी आई एटी, सो लास्ट लाइन अब आप लिख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एक्स और वाई की वैल्यू निकाल ली by the method of elimination. Clear है? तो ये थे तुम्हारे टाइप वन के सवाल। हो सकता है कि इक्वेशन बहुत ही सिंपल फॉर्मेट में अरेंज होके आ जाए, हो सकता है इक्वेशन आपकी फ्रैक्शन में अरेंज होकर आ जाए। तो अगर इक्वेशन फ्रैक्शन में अरेंज होकर आती है तो आप उसको पहले इस तरीके से साफ सुथरे शब्दों में उसको पहले रीअरेंज कर लेना, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे तुम्हें कुछ इलस्ट्रेशंस दे रही हूँ, उन इलस्ट्रेशंस को सॉल्व करके, क्योंकि टाइप वन का वीडियो सीख लिए हो तो इसमें मैंने टोटल तीन इलस्ट्रेशन लिए। अब तुमने वीडियो तो देख लिया, अब इन्हीं इलस्ट्रेशंस को बिना किसी गलती के अच्छे से अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेना। कोशिश करना कि बिना देखे ही करो, फिर एक बार टैली कर लेना कि आंसर सही है क्या। मैं कुछ इसी टाइप वन से रिलेटेड इलस्ट्रेशंस यहाँ पे दे देती हूँ, उन इलस्ट्रेशंस को अटेम्प्ट कर लेना। ये तुम्हारी महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की जो टेक्स्ट बुक है ना, ये उसी की फर्स्ट एक्सरसाइज के ही क्वेश्चंस हैं, क्योंकि मुझे आइडिया नहीं है कि तुम्हारे पास बुक है कि नहीं है तुम लोगों के पास, क्योंकि लॉकडाउन होने की वजह से हो सकता है तुम लोगों ने बुक्स नहीं ली हो अपने सीनियर्स से। तो यहाँ पर मैं क्वेश्चंस लिख दे रही हूँ ताकि तुम उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सको। इसके अलावा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी मैं दूंगी, क्योंकि अभी तो वैसे भी तुम्हारे पास कोई काम धाम है नहीं, फालतू ही बैठे हो। तो देखो पहला क्वेश्चन जो यहाँ से अटेम्प्ट कर लेना वो ये रहेगा, five x plus three y equal to nine और उसके बाद two x minus three y equal to twelve, ठीक है, ये वाली चीज़ तुम्हें दी हुई है। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन में आ जाते हैं। सेकेंड क्वेश्चन तुम ये सॉल्व करोगे, three a plus five b equal to twenty six और फिर दिया हुआ है a plus five b equal to twenty two. अच्छा क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ से x plus seven y equal to ten और फिर दिया है three x minus two y equal to seven. Question number four, two x minus three y equal to nine और two x plus y equal to thirteen, ठीक है। अच्छा question number five, five m minus three n equal to nineteen और फिर m minus six n equal to minus seven. और इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास five x plus two y equal to minus three और x plus five y equal to four. And last question आपका यहाँ पे ये है वन अपॉन थ्री एक्स, ठीक है, वन अपॉन थ्री एक्स, देखो फ्रैक्शन वाला फॉर्मेट आ गया है ना, plus y equal to ten by three और यहाँ पे two x plus one upon four y equal to eleven upon four. ये सब तुम लोगों की फर्स्ट एक्सरसाइज जो है उसी के इलस्ट्रेशंस मैंने दिए हुए हैं पूरे के पूरे साथ।
इसको तुम्हारी चॉइस है, एलिमिनेशन से करना है तो एलिमिनेशन से करो, सब्स्टिट्यूशन से करना है तो सब्स्टिट्यूशन से करो। तुम जिस भी मेथड से करोगे वो वाले मेथड से मैं चेक कर दूँगी। अब इसके बाद ना हम लोग टाइप टू सीखेंगे। टाइप वन हमारा फिनिश हो गया, अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में टाइप टू पढ़ेंगे।